हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bajaj housing finance limited के शेयर के बारे में। अगर आप देखोगे तो bajaj housing finance का जो काउंटर रहा है वो डेफिनेटली मार्केट के साथ उठा उठा पटक का शिकार तो ये काउंटर भी आपको देखने को मिला ही है। पिछले कुछ दिनों में जिस तरीके की सिचुएशन ओवरऑल मार्केट में रही यहाँ भी, और ये काउंटर अगर आप देखें तो मतलब जिस तरीके की उम्मीदें थी इसने वो तो कभी भी करके नहीं दिखाया और काफ़ी ज़्यादा वीक ही देखने को मिला है। लेकिन अब जिस तरीके की इसको लेकर खबरें भी निकल कर जो आती हैं वो भी अगर आप देखोगे तो कोई बहुत अच्छी तो फिलहाल के समय पर नज़र नहीं आ रही। आज की इस वीडियो में हम इस शेयर के बारे में जो भी अपडेट्स हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन साथ में हम दो और पर्टिकुलर स्टॉक्स के बारे में भी जानेंगे कि उनमें क्या चल रहा है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूँ bajaj housing finance limited का फ्रंट पेज। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक सौ सत्ताईस रुपये बीस पैसे पर एक काउंटर जो है आपको क्लोज होता हुआ नजर आया आज। अगर आप यहाँ पर देखें तो बेसिकली ये काउंटर आज मामूली गिरावट के साथ बंद हुआ है। हालांकि इसमें कोई बहुत बड़ी गिरावट तो इसे नहीं कही जाएगी, बहुत ही मामूली गिरावट ही है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ है कि काउंटर मतलब ठीक ठाक ही चल रहा था, एज सच कहीं कोई दिक्कत नहीं थी शुरुआत में, लेकिन लास्ट में जिस तरीके से मार्केट में करवट बदली है वही हालात इसके हुए, मार्केट ही खराब हो गया एक्चुअली। अदरवाइज सिचुएशन तो यहाँ भी ठीक ही थी। अगर आप देखें तो शुरुआत में जो इसने अपने हाइज बनाए थे वहाँ से अगर आप इसे देखोगे तो लगभग दो परसेंट के आसपास की गिरावट हुई है ऊपरी स्तर से। देख पा रहे हो लगभग डेढ़ से दो परसेंट के आसपास की आपको यहाँ पर गिरावट जो है देखने को मिली है। शुरुआत में माहौल आ, हरे निशान में भी था और जो है तेजी भी ठीक ठाक थी, लेकिन लास्ट में आकर मार्केट ने पूरा सिचुएशन ही बदल दी बेसिकली। लेकिन एक दिन की बात हो तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। इस काउंटर में अगर आपने देखा तो लगभग लगभग पिछले एक महीने में छः सात परसेंट के नेगेटिव रिटर्न निकल कर आए हैं। एंड ओवरऑल भी अगर आप देखोगे तो बाईस से तेईस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न ही आपको यहाँ पर नज़र आए हैं। तो गिरावट तो यहाँ अगर देखा जाए तो ठीक ठाक आपको देखने को मिली है, कोई कम गिरावट नहीं है बेसिकली। ठीक है, गिरावट आपको यहाँ पर अच्छी खासी रही है। अब बात यह आ जाती है, जब इसका ipo आया था तब इससे उम्मीदें जो थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। हालांकि उस समय भी कुछ पर्टिकुलर ब्रोकरेज फर्म ने ये बोला भी था कि यहाँ सिचुएशन जो है अच्छी हो सकता है, आपको देखने को ना मिले, ये चीज़ें जो है मतलब इसकी वैल्यूएशन जो है महंगी है, इस तरीके की काफ़ी बातें जो है देखने को मिली थी। लेकिन अब अगर आप देखोगे तो जिस तरीके से ये शेयर नीचे आया है उसके बाद अब लोगों में खास कोई इंटरेस्ट इसे लेकर बचा भी नहीं है। अभी भी अगर देखें तो ये देखो, कुछ दिन पहले एक खबर निकल कर आई थी लॉक इन वाली कि इस शेयर में जो है लॉक इन पीरियड खत्म हुआ था पिछले कुछ समय पहले एंड उसके बाद इसमें जो है गिरावट भी आपको नजर आई थी। लेकिन बात ये निकल कर आती है कि अभी इसका लॉक इन पीरियड पहला फर्स्ट लॉक इन पीरियड खत्म हुआ था, अब जो है सेकंड लॉक इन पीरियड का समय जो है निकल कर आ रहा है धीरे धीरे करके। एंड अगर आप देखोगे तो जब सेकंड लॉक इन पीरियड खत्म होगा तब भी यहाँ पर समस्या देखने को मिल सकती है। एंड जो सेकंड लॉक इन पीरियड होगा वो होगा दिसंबर में खत्म। तो दोस्तों आप ये मान के चलिए कि अभी डेफिनेटली ये बात तो सच है कि इसकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो अभी तक खत्म तो हुई नहीं है, लेकिन नई प्रॉब्लम्स हो सकता है आने वाले दिनों में आपको बढ़ती हुई देखने को मिले सेकंड लॉक इन पीरियड के आ, मतलब रूप में। अब आखिरकार तब क्या होगा, कितना गिरेगा, ये कह पाना अभी थोड़ा सा मुश्किल है, अभी कुछ कहा भी नहीं जा सकता। लेकिन ये ज़रूर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये सिचुएशन ज़रूर है यहाँ पर कि शेयर के हालचाल अभी पिछले कुछ समय में काफ़ी ज़्यादा वीक हुए हैं एंड अभी आने वाले दिनों में कोई भी रिवाइवल की उम्मीद नहीं है। हाँ, एक तरीका है कि अगर मार्केट की सिचुएशन सही हो जाए तो चांसेस हो सकते हैं कि रिकवरी में मार्केट के साथ एक काउंटर रिकवर कर जाए, ये चीज़ें सही हो जाए, तो वो उम्मीद आप ज़रूर करके चल सकते हो। लेकिन और कोई खास यहाँ पर उम्मीदें जो हैं देखने को फिलहाल तो मिल नहीं रही। ठीक है, तो ये बात तो हो गई तो दोस्तों Bajaj housing finance के बारे में। अब जैसे कि मैंने बोला था दो और शेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, तो अब मैं उन शेयर्स के ऊपर आपको लेकर चलूंगा, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँ। तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं Bajaj housing finance के शेयर जो अभी न्यूज में भी काफी चर्चित है। सो गाइज, ये हम सब के लिए एक बड़ा मोमेंट है एंड ऑल्सो ये हम सब के लिए एक नई अपॉर्चुनिटी और रिस्क भी लेकर आया है। और इस वजह से मार्केट सेंटिमेंट और इन्वेस्टर इंटरेस्ट को समझाना और भी ज्यादा जरूरी हो गया है, स्पेशली जब मार्केट की वॉलेटिलिटी हाई हो और इंडाइसेस की मूवमेंट अनप्रेडिक्टेबल हो गई हो। इस कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में नेविगेट करना आसान नहीं है देखा जाए तो। इसलिए BlinkX जैसा प्लेटफॉर्म आपके लिए ट्रेडिंग को और भी सिंपल एंड एफिशिएंट बना देता है। BlinkX आपको देता है zero brokerage, zero transfer fees और बिल्कुल भी कोई भी हिडन चार्जेस नहीं। मतलब आप अपने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज कर सकते हैं और बिना किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट के। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो BlinkX आपको ऑफर करता है वो है रियल टाइम रिसर्च कॉल, जो आपको बताते हैं कि किस स्टॉक में कब एंटर करना है एंड क्या टारगेट अचीव हो सकते हैं। ये कॉल्स आपको टाइमली और एक्शनेबल इंसाइट देते हैं ताकि आप अपने ट्रेड इफेक्टिवली एग्जीक्यूट कर सको। अगर आपको Bajaj housing finance जैसे और भी मेजर डेवलपमेंट को ट्रैक करना है तो BlinkX का सुपर स्मार्ट वॉच लिस्ट और कस्टमाइजेबल डैशबोर्ड आपको अपने फेवरेट स्टॉक पर नजर बनाए रखने में मदद करेगा।
प्लस BlinkX के एडवांस टेक्निकल चार्ट्स और स्ट्रेटजी बिल्डर के साथ आप अपने तरीके से ट्रेंड्स एनालाइज कर सकते हो और सही entry exit point easily spot कर सकते हो। मैं आपको ये भी बता दूं कि BlinkX सिर्फ स्टॉक एनालिसिस तक सीमित नहीं है। यहाँ आपको equity, currency, IPO, NSE F&O में भी unlimited ट्रेडिंग की सुविधा मिलती है। तो अगर आप रेगुलर या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो BlinkX के कॉस्ट इफेक्टिव प्लान जो सिर्फ 199 से दो मंथ और 799 फॉर 10 मंथ के ऑप्शन के साथ आते हैं।
सेवन
आपके ट्रेडिंग स्टाइल एंड बजट के हिसाब से ये फिट भी है। सो आप एक बार BlinkX ट्राई करके देखो और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। आपके लिए मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है।
यहाँ पर बहुत
बहुत ही तगड़े नजर आए हैं। कंपनी स्मॉल कैप है, सात हजार करोड़ का मार्केट कैप है। यहाँ 26 का पी मल्टीपल वो भी ठीक ही है एंड धीरे धीरे इसमें ग्रोथ भी हुई है, ठीक है। लेकिन कंपनी ने अनाउंस किया है एक बोनस वन इस टू वन का, ठीक। हाँ, ये जरूर है कि अभी यहाँ पर जो रिकॉर्ड डेट है इसकी मेंशन नहीं करी गई है, अभी रिकॉर्ड डेट यहाँ पर निकल कर नहीं आई है, तो जल्दी उसका इंटीमेशन भी आ जाएगा कि आखिरकार इसकी जो है रिकॉर्ड डेट वो क्या है, ठीक है। अब लास्ट में मैं आपको दूंगा एक, मतलब बताने वाला हूँ एक डिविडेंड वाला शेयर, एंड डिविडेंड वाले शेयर का नाम है दोस्तों गॉडफ्रे फिलिप इंडिया लिमिटेड। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कंपनी का आ, काम क्या है, सिगरेट मैन्युफैक्चर कम, आ, जो है कंपनी ये करती है। यहाँ कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया है कितना, पैंतीस रुपए पर शेयर का डिविडेंड जो है कंपनी अनाउंस आज कर चुकी है। एंड अगर यहाँ पर रिकॉर्ड डेट की बात करें तो दोस्तों निकल कर आती है उनतीस नवंबर, ठीक है। तो ये बात हो गई दोस्तों ओवरऑल सभी शेयर्स के बारे में। उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ भी आ गया होगा। अब मैं इस वीडियो को यहीं खत्म करूंगा। जाने से पहले बस एक बार बोलना चाहूंगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से बेल आइकन दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। इन दोस्तों वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन एंड इन्फॉर्मेशन पर्पस है, तो इसे किसी भी तरीके की कोई बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.